हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम बनाने वाले हैं चीज़ वाला snacks जो बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। तो ये आप बच्चों को कभी भी बनाकर खिला सकते हैं, उन्हें लंच बॉक्स में दीजिए और साथ ही साथ इसे बड़े भी खा सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है, लेकिन इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम ले लेंगे बटर। तो आप यहाँ पर बटर या इसकी जगह आप देसी घी का भी यूज़ कर सकते हैं। फिर हम उसमें डाल देंगे लहसुन, फिर हमें डाल देना है चिली फ्लेक्स, थोड़ा सा हम इसमें ऑरिगेनो डालेंगे और फिर हम इसमें डाल देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। यहाँ पर हमने लहसुन इसमें कद्दूकस करके डाला है, इसमें आप चाहें तो पेस्ट बनाकर भी डाल सकते हैं, लेकिन अगर आप लहसुन को कद्दूकस करके या कूट कर डालेंगे ना तो इसका टेस्ट अलग ही आएगा। अब देखिए इस तरह से सारी चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब इसके बाद हमने ले ली है यहाँ पर ब्रेड। तो आप कोई सी भी ब्रेड ले सकते हैं, वाइट ब्रेड लीजिए या ब्राउन ब्रेड। अब यहाँ पर हम एक कटोरी से इसे कट करेंगे। आप ब्रेड को कटर, कटोरी या ग्लास जैसे भी चाहें कट कर सकते हैं और अगर आप चाहें तो ऐसे ही ब्रेड के साथ में आप इसे बना सकते हैं। लेकिन अक्सर बच्चे इसका साइड वाला पार्ट नहीं खाना चाहते, तो इस तरह से राउंड शेप देंगे ना तो उन्हें देखने में भी अच्छा लगेगा और वो आराम से खाएंगे भी। अब हम क्या करेंगे, ब्रेड के ऊपर जो हमने बटर तैयार करके रखा था वो लगाएंगे। तो हम यहाँ पर दो ब्रेड के साथ में बना रहे हैं। आप अगर ज़्यादा बनाते हैं तो फिर आप सारी चीज़ों की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं, जैसे बटर या घी आप ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं। अब ब्रेड पे हमें एक साइड पे अच्छी तरह से लगा लेना है और दूसरे साइड पे हम बहुत ही हल्का हल्का सा बटर लगा लेंगे। इसके बाद तवा गर्म करेंगे और उसके ऊपर से जो बटर हमने तैयार किया था ना वो हम थोड़ा सा फैला देंगे और यहाँ पर हम गैस की फ्लेम को एकदम लो पे रखेंगे। इसके बाद हम ब्रेड को तवे के ऊपर रखेंगे और इसे हम ना थोड़ा सा इस तरह से फैला देंगे ताकि जो बटर है ना वो ब्रेड में अच्छी तरह से लग जाए। और इसे हमें लो फ्लेम पे ही बनाना है, मीडियम या हाई फ्लेम बिल्कुल भी नहीं करनी है, नहीं तो ब्रेड जो है वो नीचे से जलने लग जाएगी। अब इसके ऊपर से हम डालेंगे चीज़, या तो यहाँ पर मैंने मोज़रेला चीज़ लिया है, अगर आप चाहें तो चीज़ का स्लाइस भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसे हम ढक देंगे और लगभग तीन से चार मिनट के लिए इसे लो फ्लेम पे हम सिकने देंगे। और इस तरह से बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लेकिन बहुत ही ज़्यादा आसान सा नाश्ता हमारा बनकर तैयार हो जाएगा। ये देखिए कितना ज़्यादा टेस्टी लग रहा है। अगर आप इस तरह से बच्चों को बनाकर देते हैं तो उन्हें बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। तो आपको मेरी recipe कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करिएगा ताकि मेरी कोई भी वीडियो आती है तो वो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। आप चाहें तो इसे शाम के नाश्ते में भी बना सकते हैं और इस तरह से चीज़ी नाश्ता हमारा बनकर तैयार है। ये देखिए बिल्कुल लग रहा है ना टेस्टी। इसे आप अगर रेस्टोरेंट में खाएंगे ना तो ये बहुत महंगा पड़ेगा, तो बहुत ही कम दाम में आप इसे घर पर बना सकते हैं। तो मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई recipe के साथ। Bye bye.